हेलो दोस्तों हाँ तो आज हम आ चुके हैं अपने channel A to Z gossips में, जिसमें हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड के किंग खान यानी Shahrukh खान के मच अवेटेड फ़िल्म Pathan के बारे में, जिसमें हम teaser review, movie budget, star cast और release date के बारे में बात करने वाले हैं। और इसी के साथ ही साथ जानेंगे कि Shahrukh खान की न्यू movie Pathan aakhir kyon हो रही है सोशल मीडिया में boycott. हाँ तो अगर हम वही मूवी की स्टार कास्ट की बात करें तो Shahrukh खान, Deepika पादुकोण, John अब्राहम, सलमान खान, आशुतोष राणा और डिम्पल कपाड़िया हमें देखने को मिल सकती हैं। हाँ तो अगर हम वही मूवी के एक्टर Shahrukh खान की बात करें तो यह पूरे चार साल बाद न्यू मूवी ला रहे हैं, जिसका फैंस में काफ़ी क्रेज़ देखने को मिल रहा है, जो कि फिल्म के लिए काफ़ी अच्छी बात साबित हो सकती है। हाँ तो अगर हम वहीं Shahrukh खान का मूवी में रोल की बात करें तो उनका कोई धर्म या मजहब नहीं होता है, वह एक देश प्रेमी की भूमिका दिखाते हुए नजर आ रहे हैं, जिसमें कि Shahrukh खान एक रॉ एजेंट का रोल निभाते हुए नजर आएंगे। और अगर हम वहीं मूवी में Deepika पादुकोण के रोल की बात करें तो वह एक पुलिसकर्मी के रोल में नजर आएंगी, जो कि काफ़ी खतरनाक होने वाला है। हाँ तो अगर हम वहीं मूवी में John अब्राहम की ओर बढ़ते हुए चले तो वह एक रूसी माफिया की भूमिका निभा रहे हैं, जो कि काफ़ी खतरनाक भूमिका निभाएंगे, जो कि फिल्मों में पहले सिर्फ हीरो का रोल निभाते थे, वह पहली बार विलेन का रोल निभाएंगे, जो कि काफ़ी खतरनाक और रोमांचकारी होने वाला है। हाँ तो अगर हम वही मूवी में सलमान खान की बात करें तो Pathan movie में एक कैमियो दिखाया जाएगा, जो कि टाइगर जिंदा है जैसे लुक में होगा। हाँ तो अगर हम वही मूवी के Boycott होने की बात करें तो एक तरफ इस मूवी का क्रेज देखने को मिल रहा है और वहीं दूसरी तरफ Boycott movie के नारे लग रहे हैं, जो कि मूवी के लिए बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में काफ़ी बड़ी बात साबित हो सकती है, जिससे फिल्म को काफ़ी नुकसान हो सकता है। जिसमें दो बड़ी वजहें उभर के सामने आती हुई दिख रही हैं। इसकी पहली बड़ी वजह यह है कि जब नेपोटिज्म की फिल्मों को Boycott किया जा रहा है तो इस बीच Pathan movie को क्यों उतार रहे हैं, जिसके शिकार हो चुके हैं Shahrukh खान। इसी की लपेटे में आ गई Shahrukh खान की new movie Pathan. Social media में Pathan movie के Boycott होने की दूसरी वजह यह भी है कि दरअसल बॉलीवुड अभिनेता सुशांत सिंह की मौत से जुड़ा हुआ है। Shahrukh खान के लिए फैंस का गुस्सा इसलिए भी है क्योंकि आईफा अवार्ड के दौरान Shahrukh खान ने शाहिद कपूर के साथ मिलकर सुशांत सिंह राजपूत का मजाक उड़ाया था। Shahrukh और शाहिद स्टेज पर शेयर सुशांत सिंह की काय पोशे मूवी का मजाक उड़ा रहे थे, जिसका वीडियो जमकर वायरल हुआ था। दूसरी बड़ी वजह यह भी है सोशल मीडिया में Pathan movie के Boycott होने की। हाँ तो अगर हम वही मूवी के बजट और release date की बात करें तो सिद्धार्थ आनंद के डायरेक्शन में बनी यह शानदार मूवी ढाई सौ करोड़ रुपए के मेगा बजट में बनकर तैयार हुई है, जो कि पहले ही बैंग बैंग और वॉर जैसी बड़ी फिल्मों का डायरेक्शन कर चुके हैं। हाँ तो अगर हम वहीं Pathan movie की release date की बात करें तो यह पच्चीस जनवरी सन दो हज़ार तेईस को रिलीज होगी, जो कि हमारे नज़दीकी सिनेमा घरों में देखी जा सकती है। हाँ तो दोस्तों, अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें।